Hey guys, welcome back to our new video. और आज के वीडियो का थंबनेल तो आपने देख ही लिया है। आज हम करने जा रहे हैं unboxing PrepLadder notes dream pack 4.0 latest edition का। तो सबसे पहले आते हैं कुछ कागज़ पत्र और ये एक पैम्पलेट और कुछ कागज़ पत्र जिसको कोई पढ़ता भी नहीं। अभी सबसे ऊपर रखा हुआ है एक मिस्टीरियस लिफाफा जिसके अंदर से निकला एक ब्लू कलर का नोटबुक। बस सिर्फ एक, भाई उन्नीस सब्जेक्ट है। नेक्स्ट है ये बुकमार्क्स, एक दो तीन चार पाँच छः, ये भी छः, नहीं नहीं एक और भी है। और ये एक प्यारा सा पेन। बाकी लिफाफे के अंदर बचा है अब सिर्फ हवा। नेक्स्ट आते हैं ये ब्लैक कलर का बैग। हम्म, काफ़ी अच्छा मटेरियल है। तो बैग की करते हैं हम Unboxing, मेरा मतलब है अनजिपिंग। ये दो चेन वाला बैग है। और नेक्स्ट आता है हमारा मेन चीज़ जो बुक्स। तो सबसे पहले microbiology, orthopaedics, paediatrics, dermatology, psychiatry और एनेस्थीसिया। तो चलिए शुरू करते हैं रैपर उतारने से। ये बुक का कवरिंग अच्छा है, अच्छा मटेरियल है। तो हम देखते हैं माइक्रोबायो के book by doctor Sonu Panwar. इसमें सबसे पहले हमको मिलता है content, then list of important topics, then learning objective और फाइनली ये चैप्टर वन। इसको बुक जैसा प्रिंटेड रखा गया है इस बार, पहले अलग हैंड रिटन टाइप में आता था और कलरफुल भी है ये। इसमें ब्लू बॉक्सेस बने हुए हैं, यहाँ how to remember, mnemonics भी लिखा हुआ है। Then next page में हम देख सकते हैं previous year questions yellow box में टॉपिक से रिलेटेड, जिस भी टॉपिक के बारे में यहाँ लिखा हुआ है उसके बारे में क्वेश्चंस, और ब्लू में उनका राइट आंसर भी लिखा हुआ है, जैसे कि ये नीट 2021 और एम्स 2029 का क्वेश्चन। आगे बढ़ते photos, photos, blue box, things to remember और हाँ लास्ट में हर चैप्टर के clinical questions MCQ based. Then next chapter फिर से येलो बॉक्स, ब्लू बॉक्स और लास्ट में क्लिनिकल क्वेश्चंस। नेक्स्ट पीडियाट्रिक्स, इसमें एक चीज़ दिखाता मैं आपको जो ऑर्थो के बुक में नहीं दिखा, ये ऑरेंज बॉक्सेस, ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, इनमें से क्वेश्चंस आने का प्रोबेबिलिटी बहुत हाई रहता। Then growth chart, yellow box मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और लास्ट में क्लिनिकल क्वेश्चंस।
सो गाइज़ मेरे पास ड्रीम बुक 3.0 भी है और अभी ड्रीम पैक 4.0 के भी बुक्स आ गए हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इन बुक्स को साइड बाय साइड कंपैरिजन दिखाऊंगा, कितना ज़्यादा डिफरेंस है और क्या आपको ये बुक्स आठ हज़ार पाँच सौ रुपये देकर फिर से मंगवाना चाहिए या फिर अगर आपके पास पुराने बुक्स है तो वो ठीक ही है, सेम ही है, बस इसमें कुछ कलरफुल बॉक्सेस बनाए गए हैं या फिर इसमें कुछ एक्स्ट्रा कंटेंट भी है। तो अगले वीडियो में मैं दोनों बुक्स के साइड बाय साइड कंपैरिजन करूंगा, सेम चैप्टर सेम टॉपिक, और देखेंगे कि सेम पेज में इस पेज में नए वाले बुक में क्या-क्या लिखा हुआ है एक्स्ट्रा या पुराने वाले बुक में भी सेम ही चीज़ लिखा हुआ है।
अगर आपको PrepLadder लेना है तो आप मुझे इस नंबर पर भी मैसेज कर सकते हैं।
सो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।